आज हम बनाएँगे खारी, शुगर खारी और क्रोसा। तो इसके लिए मैंने लिया है पेस्ट्री शीट, जिसे मैंने बनाकर फ्रोज़न करके रखा हुआ था। इसकी रेसिपी आप मेरे पहले की वीडियो में देख सकते हैं, उसका मैंने लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। सबसे पहले मैंने पेस्ट्री शीट को रेक्टेंगुलर शेप में कट करके 180 डिग्री में प्री हीटेड अवन में बेक करने के लिए रखा। खारी को हमें 20 मिनट तक बेक करना है। जब तक खारी बेक हो रही है तब तक हम यहाँ पे खारी और क्रोसा को शेप दे देते हैं। तो उसके लिए मैं पेस्ट्री शीट को स्ट्रिप्स में कट किया और दोनों साइड से रोल करके उसमें हम शुगर स्टिक कर देंगे। और क्रोसा बनाने के लिए मैंने खारी शीट को ट्रायंगल शेप में कट, फिर मैंने इसमें गनाश डाला। गनाश की जगह हम क्रश का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसे रोल करेंगे और लास्ट में पानी लगाकर स्टिक कर लेंगे। इसमें हम गनाश या क्रश की क्वांटिटी कम ही रखेंगे क्योंकि ये बेक होते समय साइड से निकल कर आ जाता है। खारी शीट बनाकर मैंने क्लिंग फॉइल में रैप करके फ्रीज़र में रख दिया है और जब भी हमें पेटीज, खारी या cream roll बनाना हो तब हम उसे आधे घंटे पहले फ्रीज़र से निकाल कर रूम टेम्परेचर में आने देंगे और उसके बाद शेप में कट करके हम उसे बेक कर लेंगे। यहाँ पे शुगर खारी और क्रोसा भी बनकर रेडी है और खारी भी बेक हो चुकी है। तो बेकिंग ट्रे से खारी को हटाकर हम इसमें क्रोसा और शुगर खारी को भी रख देते हैं। और अभी मुझे माइक्रोवेव को प्री हीट करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने अभी खारी को बेक करके निकाला हुआ है। यहाँ मैंने सारी चीज़ें अरेंज कर ली है। अब हम इसे भी 180 डिग्री में बेक करने के लिए रख देंगे। हमारी सारी चीज़ें बेक होकर रेडी हैं। आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.